Hey guys welcome to Excel tutorial channel और आज हम बात करेंगे data types के बारे में, जो कि है episode three of Excel Power Query master class. जैसे आपने Episode 1 और Episode 2 देखा ही होगा कि कैसे हमने इंट्रोडक्शन में कुछ आपको बताया कि कैसे हम कॉल कर सकते हैं power query को फ्रॉम डिफरेंट data types, और सेकंड में हमने कुछ लिमिटेशन एक्सप्लोर की थी, और वैसे ही कुछ लेके आने वाले हैं हम इस वीडियो में जिसका नाम है data types. देखते रहिए इस वीडियो को, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। अगर आपने नहीं देखी है वो वीडियो जरूर देखिए, क्योंकि अगर आप power query from beginning to advance सीखना चाहते हैं तो ये आपके लिए बेहतर प्लेलिस्ट होगी। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया जरूर कर लीजिए, क्योंकि आने वाले दिनों में हम कुछ ऐसा कुछ ही लेकर आने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो हमारे पास ये कुछ डाटा है हमारे पास अवेलेबल। प्रोडक्ट आईडी है, प्रोडक्ट नेम है, प्राइस है, वेयर हाउस सिटी है, स्टेट है और डेट ऑफ ट्रांजैक्शंस है, क्वांटिटी कितनी ली गई है वो है। तो ये कुछ टाइप्स हैं मेरे पास जिसके बेसिस पे हम अपना एक data types क्या होते हैं, उसके क्या फीचर्स होते हैं, वो हम कैलकुलेट करेंगे। तो इससे बाद हम क्या करेंगे कि इसके बाद हम, अ, क्वांटिटी प्राइस है तो हम अमाउंट भी कैलकुलेट कर लेते हैं। अमाउंट को कैलकुलेट करने के लिए क्या करेंगे हम, अ, प्राइस इंटू क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। जरूर याद रखिए क्योंकि हमने रो को लॉक करना है तो एफ फोर से हम कर सकते हैं। तो अगर हम इसको एंटर करेंगे तो ये हमारे पास नंबर आ गया। उसको ही अप्लाई टू ऑल कर देंगे। यहाँ पे कुछ जीरो आ रहा है, कुछ में वैल्यूज का एरर आ रहा है, तो हम इसको अभी इग्नोर करते हैं। तो उसके बाद हम कैलकुलेट करते हैं data types होते क्या हैं। इसकी भी मैं वैल्यू बताऊंगा कि इसको कैसे हम रेक्टिफाई कर सकते हैं इन दी फॉलोइंग मिनट्स। सो अब हम क्या करेंगे, इन सबको सेलेक्ट करेंगे और डाटास में जाएंगे। डाटा के बाद क्या है, फ्रॉम टेबल और रेंज। तो यहाँ पे एक आपको पॉपअप मिल जाता है जिसमें आपको लिखता है माई टेबल हैज हेडर्स। अगर आपके पास हेडर्स हैं like amount, quantity and all, तो आप उसको क्लिक कर देगा, अगर नहीं है तो मत कीजिएगा। तो ये हमारे पास खुल जाता है। तो अप्लाई स्टेप में आप देख रहे हैं कि पहले से हमारे पास चेंज टाइप आ रहा है, क्योंकि चेंज टाइप मतलब कि जो हमने जो क्वांटिटी सेलेक्ट की है पहले से इसमें आ रहा है और एक तरह से अप्लाइड स्टेप्स में ही आ जाता है जो भी हमने चेंजेस की होती है अपनी शीट में। तो इसमें आपको दिख रहा हो data types होते क्या हैं। डाटा टाइप जैसे कि आपके पास कोई भी डाटा कॉलम है लाइक प्रोडक्ट आईडी, एक ये जो टाइप्स होते हैं ये यहाँ पर लिखा होता है। ये सारी data types होते हैं like decimal number, currency, whole number, percentage. ये आपके जो भी जो power query क्या करता है कि उसको एक तरह से आप डिनोट कर देते हो कि ये जो डाटा टाइप है वो किस टाइप का है, जो कैलकुलेशन कर सकते हैं उससे उस टाइप का है, या फिर कुछ you know numerical है, या फिर अल्फाबेटिकल है, या फिर या फिर कंडीशनल है लाइक ट्रू और फॉल्स, या फिर बाइनरी नंबर है, या फिर सिंपल टेक्स्ट है। तो हम एक तरह से power query को हम डिनोट कर रहे हैं, उसको बता रहे हैं कि ये जो डाटा टेबल है ये इस तरह का डाटा है और उसी बेसिस पे उसको वहाँ पे यूज किया जाए। होप आपको समझ आया होगा data types होते क्या हैं। ऑब्वियसली बात है ये जो प्रोडक्ट आईडी है ये है तो न्यूमेरिकल, तो यहाँ पे प्रोडक्ट आईडी यहाँ पे लिख दी गई है। तो 1 2 3 प्रोडक्ट नेम एबीसी, ऑब्वियसली बात है इसका क्या मतलब होता है टेक्स्ट। प्राइस ऑब्वियसली बात है न्यूमेरिकल फॉर्म में है तो 1 2 3 लिखा हुआ है यहाँ पे। वैसे ही वेयर हाउस सिटी, यहाँ पर स्टेट, डेट, क्वांटिटी, अमाउंट। तो यहाँ पे आप देख रहे होगे कि यहाँ पे डेट तो लिखी है बट उसके साथ टाइम भी लिखा हुआ है। तो हम यहाँ पे सिर्फ डेट कर देते हैं इसको। तो यहाँ पे आपको आ रहा होगा क्योंकि मुझे टाइम की इतनी ज़रूरत नहीं है कैलकुलेशन में, तो हमारे पास यहाँ पे पहले से आ रहा होगा कि रिप्लेस करंट या ऐड न्यू स्टेप। तो मैं रिप्लेस करंट पे क्लिक कर दूंगा तो हमारे पास सिर्फ और सिर्फ डेट आ जाएगी, ठीक है।
वैसे अगर डेट टाइम करना है तो वो भी आ जाएगा, ठीक है, जैसे वो पहले था। मतलब मुझे डेट टाइम नहीं करना है, मुझे सिर्फ डेट चाहिए, उसको हम रिप्लेस। यहाँ पे हमारे पास क्वांटिटी है, quantity A B C and one two three. A B C और 1 2 3 का क्या मतलब होता है कि इसमें हमारे पास टेक्स्ट भी है और एक तरह से हमारे पास होल नंबर भी है। तो इसमें क्या होता है कि मतलब कैलकुलेटिव डाटा नहीं है वो, ठीक है, या फिर उसमें कुछ ना कुछ एरर है जिसको हम रिप्लेस कर सकते हैं, या फिर एरर नहीं होगा। तो सोर्स में तो ये डाटा था सारा, तो चेंज टाइप हमने ये किया अमाउंट में, तो यहाँ पे भी क्या है A B C one two three, यहाँ पे भी कुछ ना कुछ कैलकुलेशन हमारी या तो रॉन्ग हुई है क्योंकि अमाउंट है, होल नंबर होना चाहिए, ठीक है। अगर हम इसको होल नंबर करते हैं एरर आपको शो कर देता है। वैसे अगर हम इसको जाएंगे लाइक, अ, होल नंबर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास एरो आ जाएगा। तो नल को हम नल यहाँ पे लिखा हुआ है पहले से कैलकुलेट कर लिया गया है। तो जैसे कि हमने मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि अगर आप कैलकुलेशन करेंगे फ्रॉम this source, नल तो यहाँ पर डिनोट किया, वहाँ पे तो हमने ब्लैंक छोड़ा हुआ था तो वो ज़ीरो ज़ीरो ही रहता है। तो यहाँ पे अगर हम यहाँ पे आके करते हैं तो यहाँ पर एरर शो हो जाता है। तो उसको जैसे आपने एपिसोड 2 में देखा था तो उसको हम कैसे रेक्टिफाई करते हैं तो उसमें मैंने बताया हुआ है। अब फॉर एग्जांपल अगर हमने इसको नल को रिप्लेस करना हो, ठीक है, जैसे कि रिप्लेस एरर्स यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो हम रिप्लेस एरर विद वैल्यू क्या लिखेंगे, ज़ीरो, क्योंकि ऑब्वियसली बात है अगर कोई क्वांटिटी नहीं लिखी गई है तो उसको हमने पहले क्या लिखा होता है, नन या नल, तो उसको रिप्लेस करने के लिए हम यहाँ पे ज़ीरो डाल देंगे। तो अगर हम यहाँ पे ज़ीरो डाल देंगे तो वैसे ही हम यहाँ पर कुछ वैल्यूज़ को रिप्लेस कर देंगे। वैल्यूज़ को रिप्लेस करने के होम पे जाके ट्रांसफॉर्म के अंदर यहाँ पे रिप्लेस वैल्यूज़ ऑप्शन आता है तो उस पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, नल को ज़ीरो से कर देंगे। तो अब हमारे पास पूरा होल नंबर आ गया, इसको हम होल नंबर में कन्वर्ट कर सकते हैं विदाउट एनी एरर। वैसे ही data types जैसे अमाउंट है, हमने कन्वर्ट तो कर दिया इसको, और एरर हमारे पास इधर एक ही है तो एरर को हम रिप्लेस कर देंगे फिर से, कैसे, ज़ीरो से डिनोट कर देंगे। तो हमारे पास पूरा का पूरा एरर यहाँ से चला गया है, ठीक है। होप आपको समझ आ रहा है कि ये data types होते हैं क्या हैं, इसको कैसे डील किया जाता है। और नेक्स्ट हम एक क्या चीज़ करेंगे, हम एक ऐड कॉलम करेंगे, कस्टम कॉलम। तो कस्टम कॉलम में हम क्या ऐड करने वाले हैं, जो प्रोडक्ट आईडी है, प्रोडक्ट आईडी को ऐड करेंगे एक तरह से चेयर को के साथ with the help of and operator. वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कस्टम कॉलम हमने ऐड किया तो यहाँ पे एक प्रोडक्ट आईडी है, पहले हम प्रोडक्ट आईडी को ले लेते हैं, एंड ऑपरेटर को हम यूज़ करेंगे to add product ID to product name. तो कोट अनकोट करेंगे, थोड़ा स्पेस डाल देंगे और हाइफन डाल देंगे, ठीक है। हाइफन से हम डोनेट कर देंगे उसको। इसके आगे भी अगर हम स्पेस डालना चाहे तो डाल सकते हैं। उसके बाद फिर एंड ऑपरेटर हम यूज़ करेंगे तो उसके बाद हम प्रोडक्ट नेम डाल देंगे। तो इसमें क्या होगा कि एकदम से हम एक कॉलम ऐड कर रहे हैं, ठीक है। एक मैं प्रोडक्ट नाम से ही ऐड कर रहा हूँ, तो इसमें क्या होएगा कि मुझे आईडी और प्रोडक्ट नेम इकट्ठा मिल जाएगा, दोनों को इकट्ठा मिल जाएगा। तो उसके बाद हम ओके दबा देते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि एरर एरर आ रहा है। ये क्यों आ रहा है? क्योंकि अगर हम किसी एरर पे सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको एक एरर की डेफिनेशन आ जाती है। इसमें क्या लिखा हुआ है कि we can not apply operator and two types number and text. इसका क्या मतलब है, ध्यान से सुनिएगा। अगर हम power query में कुछ भी कैलकुलेट कर रहे हैं, उनका जो भी डाटा टाइप होता है वो सेम होना चाहिए। एक बार मैं फिर से बोलूंगा, अगर हम कुछ भी कैलकुलेशंस हम कर रहे हैं या कस्टम कॉलम क्रिएट कर रहे हैं, कस्टम फॉर्मूला क्रिएट कर रहे हैं, तो उसमें जो भी data types होते हैं वो सेम होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या है कि we can not apply operator to types number and text. Obviously बात है, हम नंबर एंड टेक्स्ट को कैलकुलेट नहीं कर सकते इन power query. ठीक है, power query के लिए कुछ लिमिटेशंस होती हैं, जैसे कि जो नंबर टाइप्स होते हैं या data types होते हैं वो सेम होने चाहिए। तो हम इसको क्लियर करने के लिए क्या करेंगे, इसके क्लियर करने के लिए जो हमने अप्लाई स्टेप किया उस पर डबल क्लिक करके हम उसी चीज़ पर आ जाएंगे। ठीक है, तो ये जो था हमने ये फॉर्मूला लगाया था। ठीक है, फॉर्मूला में कुछ गड़बड़ी नहीं है, सिर्फ ये है कि जो प्रोडक्ट आईडी है वो एक तरह से हमारे पास नंबर फॉर्मेट में है या नंबर टाइप में है। ठीक है, और जो प्रोडक्ट नेम है वो टेक्स्ट टाइप में है। इसको यहाँ पे लाने के लिए क्या करेंगे, हम जो प्रोडक्ट आईडी है उसको हम टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देंगे, क्योंकि हम प्रोडक्ट आईडी को कैलकुलेट करना ही नहीं, क्योंकि वो एक तरह से प्रोडक्ट का आईडी नंबर है, उसको कैलकुलेशन में हमारे पास कोई ज़रूरत है ही नहीं है। तो उसको करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देंगे, राइट। तो एक तरह से हमारे पास टेक्स्ट आ चुका है। और वैसे हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है, तो हम जो एडिट कस्टम है, जैसे हमने एपिसोड 2 में किया था, जो इसका जो हायरार्की होता है, जैसे कि अप्लाइड स्टेप्स होते हैं, उसको हम नीचे ला देंगे। और ये देखिए तो हमारे पास यहाँ पे प्रोडक्ट विद प्रोडक्ट आईडी आ चुका है और data types भी बिल्कुल ठीक है। होप आपको समझ आया होगा कि data types होते हैं क्या है, उसको कैसे डील करना चाहिए, उसको कैसे हम कस्टमाइज कर सकते हैं, power query में कैलकुलेट कर सकते हैं और इसकी क्या-क्या लिमिटेशंस होती हैं। अगर आपको कुछ समझ आया होगा, जरा सा भी समझ आया, जरूर लाइक कीजिएगा। अगर आपको कुछ क्वेश्चंस हैं कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा। अगर आपको ये शीट चाहिए फॉर द प्रैक्टिस पर्पसेस, वो आपको मिल जाएगी इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स। देखते रहिए इस चैनल को। आपको अगर आपको जरा सा भी कुछ सीखने को मिला तो आप शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर आपको लगता है कि ये जो प्लेलिस्ट है किसी को यूजफुल होगी तो उसको शेयर जरूर करिए। देखते रहिए इस चैनल को, क्योंकि इस प्लेलिस्ट में हम हर रोज़ नई नई videos related to Power Query add करते रहेंगे। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।